हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix G T twenty Pro phone में आप लोग heating problem को कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix G T twenty Pro phone है और इस फ़ोन में जो है आपको heating problem देखने को मिल रहा है, अगर आपका जो ये फ़ोन है गाइस वो हीट हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा Overheating problem देखने को मिल रहा है, गेम्स वगैरह खेलते हो तो बहुत ही ज़्यादा हीट हो जाता है आपका फ़ोन, तो कैसे आप लोग जो है अपने इस फ़ोन में heating problem को solve कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Heating problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने स्टोरेज को थोड़ा सा खाली करके रखना। अगर आपका स्टोरेज फुल होगा तो आपका फ़ोन जो है बहुत ही ज़्यादा हीट होने लगेगा, तो स्टोरेज को आपको थोड़ा सा खाली करके रखना है। उसके बाद ऊपर से स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे कि wifi, Bluetooth, hotspot, near by share, mobile data वगैरह। तो अगर आप लोग इन सबको यूज़ नहीं करते हो तो इन सबको ऑफ करके रखिए, ठीक है गाइस। वाईफाई अगर कनेक्ट है, अगर यूज़ नहीं कर रहे हो तो इसको डिसकनेक्ट करके रखिए, नहीं तो आपका जो फ़ोन है गाइस वो हीट होता रहेगा थोड़ा थोड़ा। उसके बाद अगर आप लोग गेम्स वगैरह खेलते हो गाइस तो यहाँ पर रिसेंट में जितने भी ऐप्स रन हो रहे हैं उन सबको बंद करके रखिएगा, तब भी आपका heating problem थोड़ा सा solve हो जाता है। मतलब आपको जो अपने फ़ोन को ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है। अगर आप लोग अपने फ़ोन को ज़्यादा प्रेशर दोगे तो आपका जो फ़ोन है गाइस वो ओवर हीट ज़रूर से होगा। जैसे कि अगर आपके फ़ोन में बैटरी सेवर मोड ऑन होगा और आप लोग गेम्स वगैरह खेलते रहोगे तब भी आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हीट होगा गाइस, क्योंकि बैटरी सेवर मोड ऑन रहने से आपका जो फ़ोन है गाइस परफॉर्मेंस कम हो जाता है और अगर तब भी आप लोग गेम्स वगैरह खेलोगे तो आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा हीट होने लगेगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Infinix G T twenty Pro phone में आप लोग heating problem को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।